नमस्कार आप सभी को। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं DSSSB की तरफ से जो एक अपकमिंग वैकेंसी है लाइब्रेरियन की। तो यहाँ पर जो पोस्ट की बात की जा रही है कि टेंटेटिव वहाँ पर वैकेंसी हो सकती है लाइब्रेरियन की, वो आपकी 100 है नंबर ऑफ वैकेंसी। यहाँ पर हम बात करें कि इसमें जो DSSSB librarian ने पहले 2020 में नोटिफिकेशन जारी किया था, इसका पोस्ट कोड 92/20 रहा था। और यहाँ पर आप देखिए उसकी एग्ज़ाम आपकी I think 25 नवंबर 2021 को हुई थी और अभी रिसेंटली उसका जो है एग्ज़ाम वगैरह कंप्लीट होके रिज़ल्ट सभी कुछ कंप्लीट हुआ है 2022 में। DSSSB librarian का जो टेलीग्राम है वहाँ पर काफ़ी सारे कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, जिसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट्स भी हैं, ग्रुप भी बना हुआ है। और अभी जैसे ही DSSSB librarian 2022 की जो वैकेंसी है उसको लेकर के जितने भी नई नई अपडेट्स आएगी आपको वहाँ पर उस चैनल पर मिल जाएगी। साथ ही साथ हमारा जो लाइब्रेरियन का भी टेलीग्राम चैनल है, स्पेशली लाइब्रेरी साइंस की वैकेंसीज को लेकर के, उससे भी आप जुड़ सकते हैं, जहाँ पर आप लाइब्रेरी साइंस फील्ड की हर एक वैकेंसी की जानकारी आप वहाँ पर देख सकते हैं। लिंक दोनों के ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं DSSSB librarian की जो आयु योग्यता को लेकर के क्या चीज़ें रहती है और जो इम्पोर्टेंट है तो किस तरह से रहेंगी पिछली वैकेंसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर देखेंगे। उससे पहले DSSSB librarian का जो 92/20 का जो एग्जाम हुआ था उसके जो पेपर हुए थे, मास्टर क्वेश्चन जो पेपर आपको मिलता है ऑनलाइन वाला, तो वो अगर आपको चाहिए तो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा जल्द ही दोनों ही जो फाइनल आंसर की आई थी उसके बाद में, तो ज़रूर बने रहिएगा। बाकी स्टडी मटीरियल और स्टडी नोट्स वगैरह सब कुछ आपको शेयर किए जाते हैं वहाँ पर, तो जुड़ सकते हैं, लिंक मिल गए हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्वालिफिकेशंस की। तो यहाँ पर हम देखें कि जो आपका पहले वाला जो नोटिफिकेशन था 92/20 का, उसके अकॉर्डिंग आपकी जो DSSSB librarian के लिए जो क्वालिफिकेशन रहती है वो है आपकी डिग्री फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या फिर इक्विवेलेंट। दूसरा है कि बैचलर डिग्री हो या फिर इक्विवेलेंट डिप्लोमा हो लाइब्रेरी साइंस में फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट और इक्विवेलेंट। इसके अलावा जो यहाँ पर ऑप्शन तीसरा गिवन है वो आपका होना चाहिए, या तो आपके पास 2 इयर्स का एक्सपीरियंस हो लाइब्रेरी में, या फिर आपके पास कंप्यूटराइजेशन ऑफ लाइब्रेरी का हो, या फिर आपके पास हो 1 year certificate in computer application from recognise institute और इक्विवेलेंट। तो आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन का अगर सर्टिफिकेट है 1 ईयर का तो एलिजिबल है। RSCIT वाले ये एलिजिबल नहीं होते, ये 3 महीने का एक कोर्स होता है, ज़्यादातर लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है, तो बिल्कुल ये हटा दीजिए। और यहाँ पर एक्सपीरियंस अगर है तो वो चल जाएगा, बाकी आपका ये सर्टिफिकेट चल जाएगा। बाकी बैचलर डिग्री और यहाँ पर इक्विवेलेंट आपका जो डिप्लोमा है वो आपका चल जाएगा, साथ में आपकी डिग्री होनी चाहिए, ये तो इसकी क्वालिफिकेशन रहती है। डिज़ायरेबल इसमें नील रहता है, एक्सपीरियंस भी नील रहता है। और इसके अगर पे स्केल की अगर हम बात करें वो आपकी 4600 ग्रेड पे यहाँ पर रहती है। ग्रुप बी की ये पोस्ट रहती है। एज लिमिट यहाँ पर जो क्राइटेरिया रहता है, रिलैक्सेशन जो आपके दिया जाता है वो तो रहेगा ही, लेकिन अगर मेनली हम बात करें तो 30 ईयर्स रहता है DSSSB में। और जैसे OBC को 3 साल मिलता है, SC ST को 5 साल का वो भी एप्लीकेबल रहता है। और मिनिमम पासिंग मार्क्स भी यहाँ पर अगर हम देखें DSSSB librarian की, तो आप सभी को पता है कि 1 टीयर एग्जाम आपका होता है, तो उसमें आपको जो पेपर जो आपको रहते हैं सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों में ही आपको अलग अलग यहाँ पर क्वालिफाई करना पड़ता है। जनरल के लिए 40% है, OBC Delhi के लिए 35% है, SC ST PH के लिए 30% मिनिमम आपको लानी है पेपर में। तो ये DSSSB librarian का जो लगभग 100 पोस्ट है, इसके लिए नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है। कयास ही लगाए जा रहे हैं। जैसे नोटिफिकेशन आएगा आपको यूट्यूब पर भी जानकारी मिल जाएगी, टेलीग्राम पर भी, स्पेशली DSSSB librarian का ही टेलीग्राम ज्वाइन करना अगर आप DSSSB librarian को फोकस कर रहे हैं तो। बाकी जो है लाइब्रेरियन वैकेंसी जितने भी चाहते हैं, लाइब्रेरियन लिखा हुआ है, बाकी लाइब्रेरी साइंस फील्ड की पहले ट्रेनिंग की पोस्ट हो, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की हो या फिर लाइब्रेरी असिस्टेंट की पोस्ट हो, जितनी भी वैकेंसी रहती है लाइब्रेरी फील्ड की सारी वैकेंसी आपको इस जो वेबसाइट पर मिल जाती है। आप सर्च कर सकते हैं nexamhive.com और वहाँ पर एक अलग से सेक्शन मिल जाता है लाइब्रेरी साइंस का, और यहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ आप DSSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी चेक करते रहिएगा और बाकी कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा। DSSSB से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियो मैंने पोस्ट किए हुए हैं पिछली वैकेंसी के लिए, उनको भी आप देख सकते हैं। I hope video आपको पसंद आई होगी, नई जानकारी आपको देखने को मिली होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, अभी जो है अपकमिंग वैकेंसी के अंदर ही है आपकी लाइब्रेरियन की पोस्ट, तो जल्द ही इसका नोटिफिकेशन जारी होने ही वाला है और जैसे ही होगा ज़रूर शेयर किया जाएगा आपके साथ। Thank you. आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। Thank you.